जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Son Academy में हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग जिस टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं वह है कंप्यूटर। कंप्यूटर के हम लोग पिछले वीडियो में भी इसके आउटपुट डिवाइस के बारे में पढ़ लिया है और उसी के क्रम में हम लोग आगे बढ़ते हैं और हम लोग देखते हैं आज प्रिंटर। हम लोगों ने लास्ट वीडियो में मॉनिटर के बारे में देखा था और उसके बाद फिर आज हम लोग देखते हैं प्रिंटर के बारे में। यह प्रिंटर क्या होता है, कंप्यूटर का आउटपुट डिवाइस होता है। आउटपुट डिवाइस कहने का मतलब यह है कि जो भी हम लोग कंप्यूटर को इनपुट देते हैं, इनपुट देने के बाद में वह कंप्यूटर उसको प्रोसेस करता है और प्रोसेस करने के बाद में फिर उसका आउटपुट हमें देता है। मतलब जो प्रोसेस्ड डाटा होता है उसको दिखाने के लिए हम लोग कैसे देख पाएंगे, इसको कंप्यूटर उस जो देता है उसी को ही आउटपुट डिवाइस कहते हैं दोस्तों। तो चलिए हम लोग देखते हैं आउटपुट डिवाइस में आज हम लोग प्रिंटर। प्रिंटर क्या होता है, यह प्रोसेस्ड डाटा को हार्ड कॉपी में प्राप्त करता है। मतलब जो हम लोग को आउटपुट प्राप्त होता है वही आउटपुट में से क्या होता है जिसको हम लोग सॉफ्ट कॉपी में भी प्राप्त हो सकता है। जैसे हम लोग लास्ट वीडियो में देखा था जो मॉनिटर होता है, मॉनिटर में हम लोगों को जो भी आउटपुट प्राप्त होता है वह हम लोगों को सॉफ्ट कॉपी में प्राप्त होता है। सॉफ्ट कॉपी कहने का मतलब जिसको हम लोग देख सकते हैं लेकिन उसको बाहर उसको नहीं निकाल पाते, नहीं निकाल सकते हैं। लेकिन जो प्रिंटर होता है, प्रिंटर में क्या होता है, जो प्रोसेस्ड डाटा होता है उसको हम लोग हार्ड कॉपी में प्राप्त कर सकते हैं। इसके वर्गीकरण या फिर उसके टाइप्स ही देखते हैं हम लोग। तो इसमें देखिए आप लोग कि जो वर्गीकरण होता है इसमें प्रिंट, प्रिंट करने के तरीके के आधार पर इसको दो भागों में बांटा गया है और एक होता है इसके जो प्रिंट क्षमता के आधार पर, मतलब वह किस उसकी जो क्षमता होती है उसके आधार पर इसको बांटा गया है। तो इसमें हम लोग देखते हैं प्रिंट के प्रिंट क्षमता के आधार पर, प्रिंट क्षमता के आधार पर हम लोग देखते हैं इसको तीन भागों में बांटा गया है। कैरेक्टर प्रिंटर, दूसरा देखते हैं लाइन प्रिंटर और तीसरा देखते हैं हम लोग पेज प्रिंटर। बहुत ही सिंपल है लेकिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज का जो प्रिंटर वाला टॉपिक है इसमें से प्रत्येक एग्जाम में आप लोग देख लीजिएगा जो क्वेश्चन पेपर है उसमें से एक न एक क्वेश्चन जरूर ही आता है। इसमें से प्रिंटर वाला टॉपिक है उसमें से सर रहने के लिए बहुत ही सरल है लेकिन बहुत ही ज़्यादा इसमें से क्वेश्चन आता है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यह। तो इसमें देखते हैं हम लोग कैरेक्टर प्रिंटर। कैरेक्टर प्रिंटर मतलब जिसमें केवल एक कैरेक्टर को ही केवल क्या आता है, ये टाइप करता है। उसके बाद में नेक्स्ट कैरेक्टर के लिए फिर नेक्स्ट बार इसको टाइप करेगा। तो इस प्रकार के प्रिंटर को कैसा प्रिंटर कहा जाता है, इसको कैरेक्टर प्रिंटर कहा जाता है। जैसे कि हम लोग देखते हैं हाथ में खटपिट खटपिट करके जो चलता है पीछे, जो जिसको आप लोग देखे होंगे जो तहसील कार्यालय और कार्यालय में ये रहता है जिसमें वो खटपिट खटपिट ऐसे करके करते हैं और उसमें से फिर वो लोग प्रिंट देते हैं, मतलब उसी से ही वो क्या है, छपता है। वही क्या होता है, कैरेक्टर प्रिंटर।
तो इसमें देखते हैं जो typewriter होता है वही क्या होता है, कैरेक्टर प्रिंटर होता है। स्पीड मापने के लिए इसमें देखते हैं हम लोग जो कैरेक्टर प्रिंटर होता है इसके लिए ये क्या होता है, कैरेक्टर पर सिक्वल होता है। कैरेक्टर पर सिक्वल के द्वारा क्या होता है, इसका स्पीड मापा जाता है या फिर इसकी जो क्वालिटी होता है इसकी माप किया जाता है। यह क्या होता है, 200 से ले 2000 लाइन प्रति मिनट इसमें क्या होता है, छापा जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं इसके एग्जाम्पल देखते हैं तो डेज़ी-व्हील प्रिंटर और जो ये डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है, ये दोनों प्रिंटर किसके एग्जाम्पल हैं, ये, ये कैरेक्टर प्रिंटर के हैं, क्योंकि ये दोनों प्रिंटर के बारे में हम लोग आगे देखेंगे। ये दोनों प्रिंटर क्या करते हैं, ये कैरेक्टर प्रिंटर होते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं जो लाइन प्रिंटर होता है, नाम से ही स्पष्ट है, लाइन प्रिंटर मतलब एक लाइन, पूरे लाइन को ही क्या करेगा, यह छापता है, मतलब एक लाइन को पूरा प्रिंट देता है ये। नेक्स्ट देखते हैं इसमें हम लोग पूरा लाइन को प्रिंट करता है। दूसरा देखते हैं इसमें इसकी स्पीड मापने की जब बारी आती है तो इसमें देखते हैं हम लोग जो लाइन पर मिनट, मतलब एक मिनट में वह कितना लाइन को प्रिंट कर पा रहा है, इसी के आधार पर ही इसको, इसकी जो क्वालिटी होता है इसको डिफाइन किया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट इसके एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल इसके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि क्वेश्चन इस प्रकार देता है एग्जाम में कि दे देगा, जैसे इन इंकजेट प्रिंटर है वह किस प्रकार का प्रिंटर है, ऑप्शन में दे देगा कैरेक्टर प्रिंटर, लाइन प्रिंटर या फिर पेज प्रिंटर, इस प्रकार से इसमें दे देता है। तो ये क्या होता है, इंकजेट प्रिंटर होता है, ये लाइन प्रिंटर होता है, और जो डेज़ी-व्हील प्रिंटर होता है यह कैरेक्टर प्रिंटर होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, इतना समझ में आ गई होगी तो नेक्स्ट देखते हैं हम लोग पेज प्रिंटर। पेज प्रिंटर नाम से ही इसमें भी स्पष्ट है कि यह पूरा पेज को ही क्या करेगा, इसमें पूरा पेज को ही प्रिंट देगा एक बार में, पूरा पेज को एक बार में एक ही साथ में क्या करता है, प्रिंट दे देता है, मतलब उसको हम लोग को उसका कॉपी प्राप्त हो जाता है, हार्ड कॉपी हम लोग को प्राप्त हो जाता है। इसकी स्पीड की बात करें तो इसकी स्पीड की माप किया जाता है इसमें पेज पर मिनट। इसमें भी देखिए इसमें क्या है, कैरेक्टर पर सिक्वल है, लेकिन जो लाइन प्रिंटर है इसमें क्या है, लाइन पर मिनट, मतलब एक मिनट में वह कितना लाइन प्रिंट कर रहा है इसके आधार पर। और इसमें भी देखते हैं कि जो एक मिनट में वह कितना पेज प्रिंट कर पा रहा है, इस आधार पर इसको जो पेज प्रिंटर होता है इसकी क्वालिटी को मापा जाता है दोस्तों। पेज प्रिंटर की इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं तो इसकी एग्जाम्पल में क्या होता है, लेजर प्रिंटर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट देखेंगे। तो इसके जो एग्जाम्पल हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, भले ही ये जो इसके जो ये हैं ये याद भले ही मत रहे, लेकिन जो इसके एग्जाम्पल हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल से ही इसके क्वेश्चन मैक्सिमम रूप में पूछा गया जा चुका है दोस्तों।
तो इस प्रकार दोस्तों हम लोगों ने जो प्रिंटर के टाइप्स देखे, जो प्रिंट क्षमता के आधार पर ये इसको तीन भागों में बांटा गया है, कैरेक्टर प्रिंटर, लाइन प्रिंटर और पेज प्रिंटर। तो जो कैरेक्टर प्रिंटर होता है इसका एग्जांपल है डेज़ी व्हील प्रिंटर। Line printer का देखते हैं हम लोग तो इसमें है इंकजेट प्रिंटर, और जो पेज प्रिंटर होता है, पेज प्रिंटर का इसका एग्जाम्पल होता है लेजर प्रिंटर। दोस्तों अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं इसके जो प्रिंट करने की तरीके के आधार पर, मतलब वह प्रिंट किस प्रकार से इसको प्रिंट दे रहा है, हार्ड कॉपी के लिए किस प्रकार से प्रिंट दे रहा है, इस आधार पर इसको दो भागों में बांटा गया है, इम्पैक्ट प्रिंटर और non impact printer. Impact printer में हम लोग देखते हैं तो इसमें क्या होगा कि किसी न किसी प्रकार से इसमें जो रिबन होगा, कागज होगा और जो एक हथौड़ा होगा, उसके द्वारा क्या होगा, ये इसमें इम्पैक्ट करेगा उस रिबन को, और रिबन के थ्रू ये क्या होगा, इसमें फिर कैरेक्टर उभर कर सामने आएगा। तो दोस्तों इसको हम लोग अभी देखेंगे कि क्या होता है ये। तो इसमें एग्जाम्पल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो इम्पैक्ट प्रिंटर है इसके दो एग्जाम्पल हैं, एक होता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर और दूसरा होता है डेज़ी व्हील प्रिंटर। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसमें जो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होता है इसमें तीन होता है इसके एग्जाम्पल, एक होता है थर्मल प्रिंटर, दूसरा होता है इंकजेट प्रिंटर और तीसरा होता है लेज़र प्रिंटर। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसके एग्जाम्पल, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, भले ही इसके बारे में अंदर में ना जाने कि कौन क्या है कैसा होता है, लेकिन इसका जो एग्जाम्पल है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो चलिए हम लोग इसके बारे में फिर नेक्स्ट देखते हैं, एक बार फिर से इसको देख लेते हैं हम लोग दोस्तों। जो इम्पैक्ट प्रिंटर होता है इसके दो एग्जाम्पल हैं, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर और दूसरा होता है डेज़ी व्हील प्रिंटर। और जो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होता है इसके तीन एग्जाम्पल हैं, थर्मल प्रिंटर, इंकजेट प्रिंटर और लेज़र प्रिंटर। तो चलिए दोस्तों हम लोग नेक्स्ट अब देखते हैं जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है, डेज़ी व्हील प्रिंटर है, थर्मल, इंकजेट और लेज़र प्रिंटर, ये किस प्रकार से कार्य करते हैं इसको हम लोग अभी देखेंगे दोस्तों। तो वीडियो में अभी बने रहिए आप लोग। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसमें इम्पैक्ट प्रिंटर। इम्पैक्ट प्रिंटर में हम लोग जानते हैं इसमें दो इसके एग्जाम्पल हैं, कौन-कौन से हैं। एक होता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर और दूसरा होता है डेज़ी व्हील प्रिंटर। तो इसमें हम लोग देखते हैं सबसे पहले दो ही तो है, इसमें सबसे पहले हम लोग देखते हैं dot matrix printer. Dot matrix printer क्या होता है कि आप लोग जैसे देखे होंगे तहसील कार्यालय में जिस प्रकार से उंगली से ऐसे खट खट करके उसमें प्रिंट देते हैं, ठीक उसी प्रकार से ही जो ये क्या होता है इलेक्ट्रॉनिक रूप में होता है। और क्या होता है इसमें कंप्यूटर वाला होता है, मतलब इसके द्वारा जो होता है वह इलेक्ट्रॉनिक रूप में होता है, इसमें उंगली में करने की आवश्यकता नहीं होता है। तो यही क्या होता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होता है। तो I think इतना आप लोगों।
आ गया होगा कि डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर क्या होता है। तो नेक्स्ट इसमें हम लोग देखते हैं जो एक बार में यह एक कैरेक्टर प्रिंट करता है, मतलब जैसे हम लोग उसको, जैसे ये तहसील कार्यालय वाला जो खटपीट अटपीट वाला है उसको हम लोग ध्यान रखें तो उसमें जैसे एक उंगली दबाते हैं तो क्या होता है, उसमें एक कैरेक्टर को क्या करता है, वह प्रिंट करता है। तो इसको उसी को ही ध्यान रखकर इसको आप लोग इसको बना सकते हैं, इसका जो क्वेश्चन होंगे उसको आप लोग सोल्व कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम लोगों ने क्या देखा कि यह केवल एक कैरेक्टर को एक बार में प्रिंट करता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि इसमें एक प्रिंट हेड होता है, एक प्रिंट हेड होगा और उसके ऊपर जो, जो प्रिंट हेड होगा उसी में क्या होगा, इसको दाएँ से या बाएँ कर सकते हैं इसको, और उसी जो प्रिंट हेड होगा उसी के ऊपर में ही बहुत सारे इस प्रकार से क्या होगा, इसमें, इसमें छोटे-छोटे क्या होते हैं, हथौड़े के समान इसमें क्या होते हैं, और इसी जो उंगली के समान इसमें बहुत सारे क्या होते हैं, छोटे-छोटे क्या होते हैं, हथौड़े होते हैं, और इसमें क्या होता है, कैरेक्टर होता है, मतलब क ख ग घ ऐसे करके लिखाया रहेगा इसमें। तो ही क्या होता है, छोटे-छोटे हथौड़े होते हैं। इसमें प्रति प्रिंट खर्च कम होता है, मतलब एक बार खट खट किया तो उसमें क्या होगा, ज़्यादा खर्च नहीं आता है, बस स्याही का जो खर्च आना है वही बस आता है। लेकिन इसकी जो क्या है डिसएडवांटेज क्या है कि इसकी जो गुणवत्ता होती है अच्छी नहीं होती है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसकी मापन के लिए, तो मापन में हम लोग देखते हैं या इसकी स्पीड की बात करें तो इसको डीपीआई से मापते हैं, मतलब डॉट पर इंच से मापते हैं। हम लोग मान के चलते हैं इसको क्या है, कागज़ है, तो इसको इस प्रकार से इसको वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल इसको यहाँ पे जितना भी क्या होंगे कैरेक्टर होंगे इसमें क ख ग घ लिखाया रहेगा, यही क्या होता है डॉट पर इंच से इसको मापा जाता है। मतलब वर्टिकल मतलब ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज, ये दोनों को जो बीच में जितने भी कैरेक्टर आएंगे उसी को ही इसमें मापा जाता है दोस्तों। तो I think इतना डॉट मैट्रिक्स समझ में आ गया होगा कि इसमें सबसे पहले देखते हैं कि यह किस प्रकार का है। यह एक कैरेक्टर होता, इसमें एक कैरेक्टर में एक ही प्रिंट देता है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि इसमें क्या होता है, एक प्रिंट हेड होता है जिसको दाएं या फिर बाएं कर सकते हैं। और इसमें क्या होता है, जो प्रिंट हेड होता है उसके ऊपर में बहुत सारे इसमें क्या होता है, हथौड़े के समान इसमें संरचना होता है, और इसी संरचना में ही क्या होता है, इसमें, अ, कैरेक्टर इसमें होता है। और इसी कैरेक्टर के थ्रू क्या होता है, इसमें जो, अ, रिबन होगा, रिबन में क्या होगा, स्याही होता है, और उसी स्याही को क्या करता है, रिबन को क्या करता है वो, अ, उसमें मारता है, और मारने के बाद में वो कागज़ में जो इसका कैरेक्टर इसमें रहेगा वही रिबन के थ्रू किसमें चला जाता है, वो कागज़ में चला जाता है दोस्तों। इसमें हम लोग देखते हैं कि इसमें प्रिंट खर्च कम होता है, लेकिन इसकी जो क्वालिटी होता है वह बहुत ही अच्छा नहीं होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसकी स्पीड के इसमें मापते हैं, इसको डीपीआई से मापते हैं, मतलब डॉट पर इंच से मापा जाता है दोस्तों। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं जो इम्पैक्ट प्रिंटर है, इसमें दूसरा एग्जांपल देखते हैं हम लोग डेज़ी-व्हील प्रिंटर। तो इसमें जो क्या होता है, इसमें छोटे-छोटे जो क्या होते हैं हेड होता है, इसी के जगह क्या होता है, इसमें व्हील होता है, मतलब चक्का के समान होता है, और इसी चक्का के समान में ही ऊपर में क्या होता है, बहुत सारा इसमें कैरेक्टर होता है। और इसी कैरेक्टर के थ्रू ही यदि किसको मान के चलिए यहाँ पे क है, यहाँ पे ख है, तो इस प्रकार से यहाँ और यहाँ है, तो मान के चलिए उसको क छापना है तो यहाँ पे आएगा और यहाँ पे जो हथौड़ा रहेगा वो क्या होगा, इसको मारता है और यहाँ पे क छप जाता है कागज़ में। तो इस प्रकार से क्या होता है, घूमते रहता है, ऐसे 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 करके घूमता है। जो व्हील होता है या फिर चक्का होता है वह पूरी तरह से घूमता है और घूमने के बाद में जिसको भी जिस कैरेक्टर को उसको छापना होता है वहीं पे वो क्या होता है, हथौड़ा उसमें उसको मारता है और क्या होता है उससे कागज़ में कैरेक्टर होता है उभर कर आ जाता है। अब ये क्या होता है, घूमता है। इतना ध्यान में आ गया, इतना समझ में आ गया। तो नेक्स्ट हम लोग इसमें देखते हैं प्रिंट हेड की जगह क्या होता है, डेजी व्हील लगा होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं यह प्लास्टिक या धातु का बना होता है, मतलब जो ये चक्का होगा या फिर जो व्हील होगा वो किस प्रकार से होता है, वह प्लास्टिक का भी हो सकता है और धातु का भी हो सकता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इस व्हील के बाहरी भाग में अक्षर बना होता है और इसमें क्या होता है, यही घूम घूम कर अक्षर को प्रिंट करता है। मतलब मैंने अभी शुरू में बताया उसी प्रकार से क्या होता है, ये चक्का क्या होता है, घूमता है इस प्रकार से, और घूमने के बाद में क्या होता है, ये जहाँ जहाँ भी मान के चलिए ये मेरा जो नाखून है, इसी नाखून में ही क्या है, इसमें कैरेक्टर है, तो कैरेक्टर जहाँ इसको छापना होता है वहीं ये घूम कर चला जाता है और घूमने के बाद में जहाँ भी इसको जो वाला छापना होता है वहाँ पे इस प्रकार से इसमें क्या होता है, हथौड़ा होता है, वो, वो जो रिबन को इसमें क्या होता है उसको मारता है, जिसके कारण क्या होता है इसमें प्रिंट जो कागज़ होता है उसमें छप जाता है दोस्तों। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं जैसे ही अक्षर सामने आता है तब हथौड़ा व्हील पर चोट करता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, इतना समझ में आ गया होगा, अक्षर रिबन को चोट कर कागज पर अक्षर प्रिंट करता है, इतना भी समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसमें नोट, मतलब इसमें क्या होता है, इसमें कैरेक्टर हम लोग क ख ग घ ऐसे इस प्रकार से या ए बी सी डी तो इसमें छाप सकते हैं, बट इसमें क्या नहीं कर सकते, इसमें ग्राफ या फिर चित्र नहीं बनाया जा सकता है। और इसमें क्या होता है, बहुत ज़ोर से इसमें आवाज़ आता है, लेकिन आवाज़ आने के साथ ही साथ क्या होता है, इसमें इसकी जो क्वालिटी होता है, मतलब इसमें छापने की जो शक्ति होता है या स्पीड होता है बहुत ही कम होता है दोस्तों। तो आई थिंक आज इतना इतना समझ में आ गया होगा इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होता है, और जो हम लोगों ने शुरू में देखा था उतना वो उसको भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और यदि वीडियो आप लोगों को पसंद आता है दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ में शेयर करना ना भूलिए दोस्तों। इससे मेरा जो वीडियो बनाने का मोटिवेशन है वह बना रहता है दोस्तों। तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब भी कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। तो आज का वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।